Hello students, welcome to acs। acs के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़ का जो मॉडल थर्ड है। तो देखते हैं किस प्रकार क्वेश्चन दिए गए हैं। सो आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है नीली क्रांति इंगित करती है। सो नीली क्रांति, ये आपके बच्चों नीली क्रांति जो होती है ये फिश कल्चर से होती है। किससे होती है? फिश कल्चर, जो आपका फिश प्रोडक्शन होता है फिश कल्चर सबसे होती है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मत्स्य की, इसको ही आप फिश प्रोडक्शन या फिश कल्चर कहते हैं। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका भारत में शुष्क खेती की जोत है। भारत में शुष्क खेती की जोत है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा सिक्सटी परसेंट। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका question number third. Question number third है पहली मानव निर्मित फसल है। पहली मानव निर्मित फसल है। देखिए ये क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट होता है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। सो आपका जो राइट आंसर होगा option B triticale. So next देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका question number four. Question number four कहता है बीटी कॉटन, जो बीटी कपास होती है आपकी, जो कपास होती है बीटी कॉटन, तो उसमें जो पौधे के स्थानांतरण में उत्पन्न कपास को क्या कहते हैं? जिसमें आप बीटी कॉटन जो बीटी जीन होता है उसमें जिस कपास में डालते हैं तो उसके स्थानांतरण को क्या कहते हैं? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा ट्रांसजेनिक कपास। उस जो कपास के पौधे, कपास की जो क्रॉप्स होती है उसको क्या कहते हैं? ट्रांसजेनिक कपास या ट्रांसजेनिक कॉटन। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number five. Question number five कहता है पीत क्रांति का संबंध किससे है? पीत क्रांति या आपकी पीली क्रांति या आपको आप इसको कह सकते हैं येलो रिवोल्यूशन। देखिए रिवोल्यूशन जितनी भी आपकी जो क्रांतियां हैं, ये येलो क्रांति, हरित क्रांति या पीली क्रांति जितनी भी है, वो हमने एक ही आपकी जो है एक ही वीडियो में सभी क्रांति को जो है कवर करा दिया गया। तो आप वीडियो को जो है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे देंगे, तो वहाँ पे जाकर आप जो है जितनी भी आपकी जो क्रांति से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है आपका एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा। सो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसका लिंक देख लीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। सो नेक्स्ट चलते हैं। सो इसका जो राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी होगा तिलहन से। सो आपका जो पीली क्रांति येलो रिलेशन है वो आपकी तिलहन से रिलेटेड है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है question number six. Question number six कहता है भारत की मृदा में सबसे अधिक कमी वाला शुष्क पोषक तत्व है। तो भारत की जो मृदा होती है उनमें सबसे जो कम पोषक तत्व पाया जाता है वो कौन सा है? तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा जिंक। जिंक की कमी जो है भारत की जो मृदाएँ होती है उनमें बहुत ज़्यादा कमी पाई जाती है। और एक इससे रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन और आता है, जो धान में खेरा रोग होता है, धान में जो खेरा रोग हो जाता है वो भी किसकी कमी से होता है बच्चों? वो जिंक की कमी से होता है। सो नेक्स्ट देख लेंगे।
नेक्स्ट है आपका question number seven. Question number seven कहता है स्ट्राइगा का संबंध निम्न फसल से है। सो स्ट्राइगा का संबंध किस फसल से है? सो आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा, ज्वार। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number eight. Question number eight कहता है निम्न में से कौन से मानक का माप विक्षेपण के द्वारा किया जाता है? कौन से मानक का माप विक्षेपण के द्वारा किया जाता है? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी परास। नेक्स्ट देख लेंगे question number nine. Question number nine कहता है कृषि जिनसों के समर्थन मूल्य की घोषणा करती है। कृषि जिनसों के जिनसों के समर्थन मूल्य की घोषणा करती है, ये आपका एमएसपी होता है। एमएस की एमएसपी की जो समर्थन मूल्य जो होता है एमएसपी, इसकी जो घोषणा कौन करता है? आपका ऑप्शन बी राइट होगा, कृषि मूल्य आयोग, या आप कह सकते हैं इसको जो agriculture का जो <clears throat> मूल्य निर्धारण करता है उसका जो संगठन होता है वो आपका होता है ये agriculture डिपार्टमेंट। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट आपका question number ten. Question number ten कहता है कृषि आयोग एवं सस्य क्रिया के वर्गीकरण के आधार पर इनमें से कौन सी फसल कृषि प्रणाली नहीं है? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, अधिभोक्ता कृषि। देखिए विशिष्ट कृषि ये भी एक कृषि प्रणाली है, मिश्रित कृषि भी एक कृषि प्रणाली है, और जो विविध कृषि इसमें जो है मल्टी मल्टी क्रॉप, इसको ही विविध कृषि बोलते हैं, जो इसमें मल्टीपल क्रॉपिंग होती है। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number eleven. Question number eleven कहता है जब दो एकल संकरण में परागण कराया जाता है, जब दो एकल संकरण में परागण कराया जाता है तो उत्पाद होने वाले तो उत्पाद होने वाले संकरण को क्या कहते हैं? सो आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। इस प्रकार के जो उत्पाद संकरण को कहते हैं द्विसंकरण या डबल क्रॉस। क्या कहते हैं? Double cross. सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है संकर किस्मों का सर्वप्रथम उपयोग निम्न में से किया गया था। संकर किस्मों का निम्न में से उपयोग किया गया था, तो किस फसल में किया गया था? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, मक्का की फसल में। सो नेक्स्ट देख लेंगे question number thirteen. Question number thirteen कहता है पौधे के उस भाग को जिसमें इनविट्रो कल्चर किया जाता है उसको क्या कहते हैं? सो उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन दिए हैं युग्मज प्लांट या लघु प्लांट या शिशु प्लांट या एक्स प्लांट। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, एक्स प्लांट। जिसमें इनविट्रो कल्चर किया जाता है तो, तो उस जो प्लांट को कहते हैं आपका एक्स प्लांट। क्या कहते हैं बच्चों? एक्स प्लांट। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सो नेक्स्ट देख लेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। स्लाइड को बड़ा कर देंगे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है आपका प्रजनक के द्वारा उत्पन्न किसी किस्म के प्रारंभिक बीज को कहते हैं। प्रजनक के द्वारा उत्पन्न किसी किस्म के प्रारंभिक बीज को कहते हैं। सो आपका जो राइट आंसर होगा राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए प्रजनक बीज। प्रजनक के द्वारा जो उत्पन्न बीज होता है उस, उसको क्या कहते हैं आपका? प्रजनक बीज, या आप इसको इंग्लिश में कहते हैं ब्रीडर सीड। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 15, प्रमाणित बीज उत्पन्न किया जाता है। प्रमाणित बीज उत्पन्न किया जाता है किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है या किससे किससे किस बीज से उत्पन्न किया जाता है? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, जो आपका आधार बीज होता है, फाउंडेशन सीड होता है आपका, फाउंडेशन सीड, जो आपका फाउंडेशन सीड होता है इसी के द्वारा आपका जो प्रमाणित बीज होता है, जो सर्टिफाइड बीज होता है, वो इसी बीज से जो क्या क्या किया जाता है, उत्पन्न किया जाता है। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कहता है स्वपरागण से उत्पन्न संतान होती है। स्वपरागण से जो आपका सेल्फ सेल्फ पोलिनेशन होता है, सेल्फ पोलिनेशन, इसको क्या कहते हैं? स्वपरागण, सेल्फ पोलिनेशन या सेल्फ क्रॉप या सेल्फ क्रॉस भी बोल देते हैं। सो जो इसके द्वारा जो उत्पन्न संतान होती है उसको क्या कहते हैं आपका? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा समयुग्मनज। क्या कहते हैं इसको? समयुग्मनज या होमोजाइगस। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन कहता है संकर ओज शब्द सबसे पहले उपयोग किया था। संकर जो शब्द है संकर ओज, इसको क्या बोलते हैं बच्चों? हेट्रोसिस। हेट्रोसिस जो आपका हेट्रोसिस शब्द है उसका प्रयोग किसने सबसे पहले किसने किया था? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा शल। शल नामक एक वैज्ञानिक है, इसने ही जो हेट्रोसिस का सर्वप्रथम उपयोग किया था। So question number eighteen, question number eighteen देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है आपका बिना निषेचन के फल उत्पन्न होने को क्या कहते हैं? बिना निषेचन के फल उत्पन्न होने को क्या कहते हैं? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा अनिषेक फलन। <clears throat> क्या कहते हैं बच्चों? अनिषेक फलन। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है आपका डीएनए में उपस्थित शर्करा को कहते हैं। डीएनए में जो उपस्थित शर्करा होती है उसको क्या कहते हैं? सो आपको आप जो है <clears throat> राइट आंसर होगा इसका डीऑक्सीराइबोज। क्या कहते हैं बच्चों? डीऑक्सीराइबोज। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number, question number 20। Next है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी कहता है जब एक जीन एक से अधिक गुणों को प्रभावित करता है, जब एक जीन एक से अधिक गुणों को प्रभावित करता है तो उसको क्या कहते हैं? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा बहुप्रभावित। क्या कहते हैं बच्चों? बहुप्रभावित या आपका पॉलीप्लोइडी, पॉलीप्लोइडी। सो आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 21। 21 है आपका गंगा फाइव। गंगा फाइव संकर किस्म किसकी है, किस फसल की है? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, जो आपकी गंगा फाइव है। देखिए गंगा से रिलेटेड जितनी भी ज़्यादातर किस्में होती है ये आपकी किससे रिलेटेड होती है? ये आपकी मक्का या आपकी माइज से रिलेटेड होती है। किससे होती है बच्चों? माइज से। <clears throat> माइज से।
सो नेक्स्ट देख लेते हैं question number twenty two. Question number twenty two कहता है आपका एक जीन से प्रभावित गुण को क्या कहते हैं? एक जीन से प्रभावित गुण को क्या कहते हैं? तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, एकल जीनी। और जो पूछ लेता कि दो जीन से प्रभावित गुणों को कहते हैं तो आपका दो जीनी राइट आंसर होता। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number twenty three. Question number twenty three कहता है लेही चावल की ऑक्सीकृत परत से मोटाई होती है। लेही चावल की ऑक्सीकृत परत की मोटाई होती है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, ऊपर से एक से दस एम एम। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका question number twenty four. Question number twenty four कहता है एक हेक्टेयर में चावल की बुआई के लिए डेपोग जो नर्सरी मेथड होता है के लिए क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है। कितने क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है? ये ऑप्शन ए है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, आपके तीस वर्ग मीटर, तीस वर्ग मीटर क्षेत्रफल की आवश्यकता होती है एक हेक्टेयर बुआई की। जो आपकी डेपोग मेथड होता है, जो आपका डेपोग मेथड होता है, इसमें एक हेक्टेयर अगर क्षेत्रफल में आप <clears throat> धान की धान की रोपाई करते हैं तो उसके लिए नर्सरी की जो आपकी तीस वर्ग मीटर सेंट वर्ग मीटर की जो क्षेत्रफल होता है उसकी आवश्यकता होती है। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number twenty five. Question number twenty five कहता है संकर चावल की बीज दर होती है। संकर चावल की जो बीज दर होती है वो कितनी होती है? सो आपका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन डी होगा, वो आपकी पंद्रह किलोग्राम पर हेक्टेयर जो है संकर जो आपका हाइब्रिड सीड होता है, हाइब्रिड राइस सीड होता है, हाइब्रिड राइस सीड होता है, उसके लिए पंद्रह किलोग्राम पर हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। सो नेक्स्ट देख लेंगे question number twenty six. Question number twenty six कहता है गन्ने की बुआई की सामान्य सरल विधि है। गन्ने की बुआई की सामान्य सरल विधि है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, समतल क्यारी में बुआई। <clears throat> जो आपकी सामान्य विधि है वो आपकी एक समतल क्यारी में बुआई एक सामान्य विधि है। एक ये भी <clears throat> गन्ने की बुआई की एक विधि है, खाई विधि या मेड़ कुंड विधि या रेगनिश विधि, ये एक रेगनिश मेथड ज़्यादातर पूछता है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपके question number twenty seven. Twenty seven कहता है मूंगफली की खेती के लिए उपयुक्त मृदा होती है। तो मूंगफली की खेती जो सबसे बेस्ट होती है वो आपकी किसमें होती है बच्चों? ब्लू दोमट। ब्लू दोमट में मूंगफली की सबसे <clears throat> उचित खेती होती है। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number twenty eight. Question number twenty eight कहता है गेहूं की बोनी किस्मों की बुआई की गहराई कितनी होती है? गेहूं की जो बोनी किस्में होती है उनकी गहराई कितनी रखते हैं? तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा चार से पाँच सेंटीमीटर। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका question number twenty nine. Twenty nine कहता है भारत की मुख्य तिलहनी फसल है। भारत की मुख्य तिलहनी फसल है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, मूंगफली एक भारत की मुख्य तिलहनी फसल है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका question number thirty. Question number thirty question number thirty कहता है चौड़ी पत्ती वाले खरपतवारों को नष्ट करने के लिए किस शाकनाशी या किस आप इसको हर्बिसाइड या वीडीसाइड भी बोल सकते हैं, हर्बीसाइड या आपका वीडीसाइड। तो किस वीडीसाइड का उपयोग करते हैं बच्चों? सो आपका जो चौड़ी पत्ती अगर आ जाए तो चौड़ी पत्ती के लिए आपका टू फोर डी यूज़ करते हैं। किसका करते हैं? Two four D. So next देख लेते हैं।
नेक्स्ट है आपका question number thirty first. Thirty first कहता है मूंगफली की बेहतर फली विकास के लिए, मूंगफली की बेहतर फली विकास के लिए जिप्सम की आवश्यकता होती है। सो आपकी जिप्सम की कितनी आवश्यकता होती है? आपकी <clears throat> ऑप्शन ए राइट आंसर होगा 250 किलोग्राम पर हेक्टेयर। 250 किलोग्राम पर हेक्टेयर जो है जिप्सम की आवश्यकता होती है मूंगफली की बेहतर फली विकास के लिए। सो नेक्स्ट देख लेते हैं question number thirty two. Question number thirty two कहता है मूंगफली में बीज दर, बीज रहित फली, मूंगफली में बीज रहित फली किसकी अल्पता के कारण होती है? तो कभी-कभी जो है मूंगफली की जो फसल होती है उसमें फली में बीज नहीं बनता, या आप जो दाना होता है दाना नहीं बनता, तो किसकी कमी के कारण नहीं बनता? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा कैल्शियम की कमी के कारण जो मूंगफली में कभी-कभी दाना नहीं बनता। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका question number thirty three. Question number thirty three कहता है भारत में सर्वाधिक उगाई जाने वाली दलहनी फसल है। भारत में किस दलहनी फसल को सबसे अधिक उगाया जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी चना। चने को भारत में सबसे अधिक उगाया जाता है। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, काबुली चने में कतार से कतार की दूरी रखी जाती है। काबुली चने में कतार से कतार की दूरी कितनी रखी जाती है? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा पैंतालीस सेंटीमीटर। सो नेक्स्ट देख लेते हैं question number thirty five. Question number thirty five कहता है चने की फसल का प्रमुख कीट है। चने की फसल का जो प्रमुख कीट है निम्न में से कौन सा है? सो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए फली छेदक, या आप इसको क्या कहते हैं pod borer, pod borer. So next देख लेते हैं question number thirty six. Question number thirty six कहता है सर्व सरसों की सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। सरसों का जो सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य द्वारा किया जाता है? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा राजस्थान। सो नेक्स्ट देख लेते हैं question number thirty seven. Question number thirty seven, thirty seven कहता है फुहारा सिंचाई पद्धति सबसे उपयुक्त होती है। जो फुहारा द्वारा जो सिंचाई की जाती है वो सबसे उपयुक्त किस क्षेत्र के लिए होती है? सो आपका जो राइट आंसर होगा उबड़ खाबड़ भूमि के लिए। जो उबड़ खाबड़ भूमि होती है आपका, जो एक फाउंटेन लगा होता है फील्ड में, फाउंटेन लगा देते हैं कहीं कहीं, इसे चैनल होते हैं फील्ड में फाउंटेन लगा देते हैं, जो आपकी ऊंची नीची भूमि होती है उबड़ खाबड़, तो उसमें ये इस तरह जो है फुहारे के द्वारा पानी निकलता रहता है। सो ये प्रॉपर जो है सभी क्षेत्रफल में प्रॉपर तरीके से गिर जाता है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा उबड़ खाबड़ भूमि के लिए। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका question number thirty eight. Question number thirty eight कहता है आपका राजस्थान में खरीफ मौसम में सर्वाधिक क्षेत्र वाली फसल है। सो खरीफ के मौसम, खरीफ के जो मौसम होता है उसमें सर्वाधिक क्षेत्रफल वाली जो फसल है उसमें कौन सी है? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट आंसर होगा खरीफ के मौसम में सबसे अधिक जो है बाजरे का उत्पादन किया जाता है राजस्थान में। सो आपका राइट आंसर होगा राजस्थान में जो क्षेत्रफल वाली जो क्रॉप है आपका बाजरा है। सो नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन।
थर्टी नाइन कहता है वह फसल जिसमें दलहनी व तिलहनी दोनों के रूप में उपयोग किया जाता है, वह कौन सी फसल है जिसे दलहनी भी और आपकी तिलहनी भी दोनों रूप में क्या किया जाता है, उपयोग किया जाता है। सो आपका जो राइट आंसर होगा option A, option A right answer होगा सोयाबीन। सो नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी। फोर्टी कहता है राजस्थान में सबसे अधिक मिश्रित मिलवा खेती होती है। सो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, चना और सरसों की जो खेती की जाती है ये मिक्स क्रॉपिंग के रूप में की जाती है राजस्थान में। सो नेक्स्ट होगा आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। फोर्टी वन कहता है सर्वाधिक हरी खाद वाली फसल है, सर्वाधिक हरी खाद वाली फसल है। सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा सनई। सनई एक जो है सबसे अधिक अच्छी खाद होती है जो हरी खाद के रूप में या ऑर्गेनिक खाद के रूप में प्रयोग की जाती है, <coughs> सॉरी जो कार्बनिक खाद के रूप में प्रयोग की जाती है आपकी जो सनई है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। फोर्टी टू कहता है जमाव बिंदु से ऊपर, जमाव बिंदु से ऊपर अपेक्षित कम तापमान के द्वारा क्षति होती है। सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा अतिशीत, अतिशीत क्षति। जो जमाव, जो जमाव बिंदु या आपका जो इसको कह देते हैं जो आपका मेल्टिंग पॉइंट होता है, मेल्टिंग या आप फ्रीजिंग पॉइंट भी बोल देते हैं इसको, फ्रीजिंग पॉइंट, जो आपका फ्रीजिंग पॉइंट होता है, फ्रीजिंग पॉइंट के ऊपर अपेक्षित कम तापमान के द्वारा क्षति होती है, अति क्षति क्षेत्र या अतिक्षति क्षति, अतिशीत क्षति। सो नेक्स्ट देख लें। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री कहता है मृदा की आंतरिक संतुलित पोषण प्रदान करने की क्षमता होती है। मृदा की आंतरिक संतुलित पोषण प्रदान करने की जो क्षमता होती है उसको क्या कहते हैं? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मृदा की जो उर्वरता होती है या फर्टिलिटी होती है, सोयल फर्टिलिटी, फर्टिलिटी इसी को क्या कहते हैं, मृदा की जो संतुलित पोषण प्रदान करने की क्षमता को ही क्या कहते हैं, मृदा उर्वरता या सोयल फर्टिलिटी कहते हैं। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर forty two, forty four. Question number forty four कहता है सड़ी हुई गोबर की खाद में नाइट्रोजन की मात्रा होती है। जो आपकी गोबर की खाद होती है उसमें आपकी <clears throat> नाइट्रोजन कितने परसेंट होती है? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आपकी जो सड़ी गोबर की खाद होती है उसमें आपकी जीरो दशमलव पाँच परसेंट जो है आपकी क्या होती है, नाइट्रोजन। और आपकी जो पोटास होती है वो आपकी होती है जीरो दशमलव टू फाइव, और आपकी जो फास्फोरस होती है, फास्फोरस वो आपकी जीरो दशमलव जीरो फाइव, ये आपकी जीरो दशमलव फाइव। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव कहता है एम जी और एस को क्या कहते हैं? एम जी और एस को, या ये होता है आपका मैग्नीशियम और ये होता है आपका सल्फर। सॉरी क्या होता है बच्चों, ये होता है आपका, ये आपका मैग्नीशियम होता है, ये आपका सल्फर होता है।
ये आपका होता है सल्फर, ये आपका सल्फर, ये आपका मैग्नीशियम, तो इनको क्या कहते हैं? सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। ये आपके द्वितीयक पोषक तत्व होते हैं। क्या होते हैं बच्चों? द्वितीयक पोषक तत्व या आपके माइक्रो, माइक्रो न्यूट्रेंट, ये माइक्रो न्यूट्रेंट होते हैं आपके मैग्नीशियम और सल्फर। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आपका 46। क्वेश्चन नंबर 46 कहता है आपका, क्वेश्चन नंबर 46 है आपका, हरित रोग इंगित करता है, हरित रोग इंगित करता है किसको करता है बच्चों? ये आपका हरित रोग किसमें होता है? आपका बाजरे की फसल में होता है हरित रोग। सो आपका जो राइट आंसर होगा इसमें 46 का जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, पत्ती के ऊतक के पीलेपन को क्या करता है? इंगित करता है हरित रोग। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कहता है किस मृदा की अधिक प्रतिरोधक क्षमता होती है? सो किस मृदा की प्रतिरोधक क्षमता सबसे अधिक होती है? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जो चिकनी आपकी मृदा होती है, चिकनी मृदा या आपकी क्ले, क्ले सॉइल होती है, उसकी जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वो क्या होती है? सबसे अधिक होती है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कहता है सिंचाई के पानी के लवणीय होने पर हमें फसल की खेती करनी चाहिए। अगर सिंचाई का जो हमारा पानी है वो अधिक लवणीय है तो हमें किस फसल की जो है सिंचाई, जो फसल की जो है बुआई करनी चाहिए या खेती करनी चाहिए? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा जो, जो एक जो, जो जो है एक जो क्या है आपकी बार्ले क्रॉप है, बार्ले क्रॉप ये आपकी लवण सहनशील फसल है। क्या है बच्चों? लवण सहनशील, सहनशील क्रॉप, ये आपकी लवण सहनशील क्रॉप है। कभी-कभी ये भी पूछ जाता है कि आपकी जो लवण सहनशील क्रॉप कौन सी है, तो आपकी जो एक लवण सहनशील क्रॉप है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं चावल में खैरा रोग। ये, ये तो बच्चों आपका एक एग्जामिनर का रटा हुआ क्वेश्चन है, चावल का खैरा रोग, ये बहुत अधिक पूछता है। लगभग लगभग सभी क्वेश्चन नहीं, मेरा मतलब सभी जो आपके एग्जाम हैं, सभी एग्जाम चाहे वो स्टेट हो या सेंटर हो, सभी एग्जाम में पूछता है। सो आपका राइट आंसर होगा, ये तो आपने रट ही रखा होगा, तो आपका राइट आंसर होगा जिंक। क्या होगा बच्चों? जिंक। सो नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कहता है फलों से जेली बनाने का मुख्य तत्व है। फलों से जो जेली बनाते हैं उसमें मुख्य तत्व कौन सा होता है? सो आपका राइट आंसर होता है पैक्टिन। और पे-, पैक्टिन को किसके द्वारा मापा जाता है? पैक्टिन मीटर या जेली मीटर के द्वारा। किसके द्वारा मापा जाता है बच्चों? जेली मीटर के। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51, 51 कहता है फलों के बगीचे में अधिकतम पौधों की संख्या, फलों के बगीचे में अधिकतम पौधों की संख्या किस विधि से रखी जाती है? किस विधि द्वारा जो अधिकतम हमें प्लांट लगाने हैं तो उसकी संख्या रखी जाती है। सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा भुजाकार। जो भुजाकार मेथड होता है आपका, इसमें ही सबसे अधिक प्लांट को लगाते हैं। सो नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट है आपका question number 52। Question number 52 देखिए, 52 कहता है सभी मौसमों में उगने वाला फूल कौन सा है? सभी मौसम में उगने वाला फूल कौन सा है? सो नेक्स्ट जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। जो गेंदे की क्रॉप है या गेंदे का जो फूल है वो लगभग लगभग सभी मौसम में क्या होता है, उग जाता है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कहता है इनमें से फल सब्जी कौन सी है? इनमें से फल और सब्जी, फल भी है और सब्जी भी है, सो कौन सी है? सो आपका राइट आंसर होगा टमाटर। टमाटर एक ऐसी क्रॉप है जो आप फल में भी यूज होती है और आपकी सब्जी में भी यूज होती है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 54। 54 कहता है इनमें से कौन सा वृद्धि प्रतिवर्तक नहीं है? वृद्धि प्रतिवर्-, वृद्धि प्रवर्तक या प्रमोटर बोल देते हैं इसको, ग्रोथ प्रमोटर, ग्रोथ प्रमोटर तो कौन सा नहीं है? सो आपका जो राइट आंसर होगा 54 का आपका बी राइट आंसर होगा एब्सिसिक एसिड या एब्सिसिक अम्ल। सो आपका राइट आंसर होगा एब्सिसिक अम्ल या इसको ए बी ए बी लिखा हुआ आता है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 55। 55 कहता है इनमें से कौन सा शुष्क जलवायु का फल नहीं है? इनमें से कौन सा शुष्क जलवायु का फल नहीं है? सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केला एक जो है शुष्क जलवायु का फल नहीं है, ये आपका नम जलवायु में होता है। ये ज़्यादातर जो है जो आपके नदी तालाब होते हैं, तालाब तालाब के जो किनारे भी ज़्यादातर इसके केले के प्लांट लगे होते हैं, तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता होती है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं आपका क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कहता है खजूर का प्रसारण होता है, खजूर का प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो आपका राइट आंसर होगा 56 का ऑप्शन डी, जो आपकी अंतःभूस्तारी होती है उसके द्वारा खजूर का क्या होता है, प्रसारण होता है। खजूर को आप, आपकी जो खजूर होती है उसको क्या कहते हैं बच्चों? Date palm, date sorry date palm, क्या कहते हैं बच्चों? Date palm. सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 57। 57 कहता है बगीचे में पानी की कमी होने पर सबसे लाभदायक सिंचाई का तरीका कौन सा है? अगर हमारे पास बगीचे में पानी की कमी है तो हमें निम्न में से कौन सी विधि का उपयोग सबसे अधिक जो अच्छा होगा, उपयोग सबसे अधिक अच्छा होगा? सो आपका जो बूंद बूंद सिंचाई होती है, इसमें क्या होता है, एक लाइन ऐसे करके चैनल बिछा दिए होते हैं पूरे फील्ड में। ये जैसे एक ये प्लांट लगा होता है, प्लांट के ही बिल्कुल जड़ में, जड़ के पास में एक चैनल लगा देते हैं, जिससे कि आपकी जो बूंद बूंद के रूप में, ऐसे बूंद बूंद के रूप में टपक टपक के कम से कम पानी का इसमें क्या होता है, यूज़ होता है। इसमें ओनली जो है जड़ वाले पोर्शन को ही क्या होता है, पानी प्रोवाइड किया जाता है। सो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट आंसर होगा बूंद बूंद पद्धति, या आप इसको ड्रिप इरिगेशन क्या बोलते हैं बच्चों, ड्रिप इरिगेशन।
ड्रिप इरिगेशन भी बोलते हैं। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कहता है अंगूर में बीज रहितता का कारण है। अंगूर में बीज रहितता का कारण है। सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट आंसर होगा भ्रूण नष्ट होना। सो इसका जो राइट आंसर होगा भ्रूण नष्ट होना। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 देख लेते हैं। स्नोबॉल 16 किस्म है? स्नोबॉल 16 किस्म है, किसकी किस्म है बच्चों? स्नोबॉल 16। सो आपको पता ही होगा। सो जिस क्रॉप में ज़्यादातर स्नोबॉल लगा होता है ये आपकी फूल गोभी की होती है। किसकी होती है बच्चों? फूल गोभी की। सो आपका राइट आंसर होगा फूल गोभी। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कहता है लाख के कीट को पालने वाला मुख्य पौधा है। लाख के कीट को ये पालने वाला मुख्य पौधा कौन सा है जिस पर लाख के कीट जो है, है आपके जो लाख के कीट पाए जाते हैं। सो आपका राइट आंसर होगा, इसमें राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए प्लास। जो आपका प्लास का पौधा होता है, प्लास का पौधा, उस पर ही क्या पाए जाते हैं आपके लाख के कीट। सो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कहता है, देखिए हम आपको 60 क्वेश्चन कराने वाले थे पर 2 या 3 क्वेश्चन आपके ज़्यादा हो जाएगा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सो आप अच्छे से देख लीजिएगा, ये आपके बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। सो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 61। 61 कहता है गेहूं का आकूत कंड व रोग है। इसको आप अनावर्त कंड भी बोल सकते हैं। ये आपका जो है आपका एयरबोर्न, जो आपका एयरबोर्न रोग होता है जो एयर के द्वारा होता है। सो आपका राइट आंसर होगा इसका गेहूं का जो आकूत कंडवा रोग है, इसको आप जो है कंडवा रोग या आप इसका जो बॉटनिकल नेम वो सॉरी कोजेल ऑर्गेनिज्म होता है इसका स्टीलेगो, स्टीलेगो ट्रीटीसी, ट्रीटीसी, स्टीलेगो ट्रीटीसी इसका ऑर्गेनिज्म होता है, रोग कारक होता है। सो इसका जो राइट आंसर होगा, राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन ए अंतःबीजोड़। ये आपका एक इंटरनली सीड बोर्न डिजीज़ है। क्या है बच्चों? Internally seed borne disease, internally seed borne disease, internally seed borne disease है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 62। 62 कहता है चुनिल आसिता बीमारी उत्पन्न होती है। चुनिल जो आसिता बीमारी होती है इसको आप क्या बोलते हैं बच्चों? पाउडरी मिल्ड्यू, पाउडरी मिल्ड्यू। जो आपकी पाउडरी मिल्ड्यू बीमारी होती है ये आपकी किससे होती है बच्चों? आपका जो 62 का जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, ये आपकी कवक या फंगी, फंगस के द्वारा होती है। चुनिल जो पाउडरी मिल्ड्यू होती है आपकी कवक के द्वारा होती है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं नेक्स्ट है आपका इस सीरीज़ का जो आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 63, बाजरा की हरित बाली रोग का प्राथमिक संक्रमण होता है, या प्राथमिक संक्रमण का जो स्रोत है वो कौन सा है आपका? जो बाजरा की जो हरित बाली रोग है इसको क्या कहते हैं बच्चों? Green ear disease, gear, green ear, ear या ग्रीन ईयर पोड या ग्रीन ईयर बाली रोग भी कहते हैं। सो आपका <coughs> जो आपका राइट आंसर होगा बच्चों इसका 63 का, सो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बीज एवं मृदा। जो बीज एवं मृदा द्वारा ही इसका जो हरित वाली रोग होती है बाजरे की, इसका संक्रमण होता है। सो आज के लिए इतना ही बच्चों, आज के लिए इतना ही। आप हमारे चैनल को, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, आपके लिए हेल्पफुल है, तो आप वीडियो को जो है लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारे जो है हमने इससे पहले आपके दो मॉड्यूल जो है कंप्लीट करा दिए गए हैं, उनका भी जो लिंक है हम उन वीडियो का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो आप वहां जाकर उनको वीडियो को भी अच्छे से देख लीजिएगा। वो आपका जो एग्ज़ाम है आपका 18 तारीख को होने वाला है, तो आप हम डेली डे बाय डे आपको जो है मॉड्यूल प्रोवाइड करा रहे हैं।